23 जन्वरी 2023 को गाजा में इस्राइली सेना के जमीनी हमले के दोरान अलकासिम ब्रिगेट ने IDF के 21 जवानों को रॉकेट प्रोपेल्ड क्रिनिड अटेक से उड़ा दिया था ये सभी जवान एक दो मंजिला इमारत के भीतर थे इसी दोरान अलकासिम ब्रिगेट के लड़ाके इन सैनिकों को सुरक्षा दे रहे हैं इसराइली टैंक पर रॉकेट लांचर से हमला करते हैं और इसके तुरंद बाद उस बिल्डिंग पर एक RPG दाग दिया जाता है जिससे पूरी बिल्डिंग जमीदोज हो जाती है और उसमें इसराइल की 21 सैनिक मारे जाते है अब इसी हमले को लेकर अलकासिम ब्रिगेड ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें साफ देख रहा है कि कैसे अलकासिम ब्रिगेड का लड़ाका पेड़ों के पीछे छिप कर टैंक को निशाना बनाता है और इसके तुरंद बाद एक दूसरा लड़ाका उस इमारत पर RPG द डरसल ये पहली वार ऐ जब जमीनी हमले में एक ही दिन में इसराइल के एदnowी तादाद में सेनिक मारे गए हों इस हमले को लेकर, इस्राइली सेना के प्रवग्टा रियर अड्मिरल डैनियल हेग्री निबताया, कि कीबुद किसुफים के करीब, इस्राइली सेनिक सेना के लिए बफर जोन बना रहती, इसी दोरान, उन पर RPG अटेक हुआ, ये सेनिक यहापर हमास के ठीकानों को गिराने की प्रुटा ये सेनिक धादेए. हैं तंक, फटंक शिया थे अजिर्ड के लिए भी जागन थे प्सक्त, तंक शिया गेर्च के शिया एकाम थे प्रिक भीज करा जापनाओंग साव्ट नेल्एंच, और प्रिक शिया काल हरा फ्क्याद़ के बारेब्स कि लिए भीजाच, काना सब्सक्त हैं कि उसने अल मगाजी रिफ्यूजी कैम के पास एक इमारत पर हमला किया चहां पर एक इसराइली इंजिनिरिंग यूनिट तैनाग थी जिसमें बारूत का धमाका हुआ और धमाके से बिल्डिंग इसराइली सैनिकों की उपर आगिरी वहीं दूसरी तरफ इसराइल के प्रधान मंत्री बिनजामीन नेतन नियाहू ने कहा है कि गाजा में जंग तब तक नहीं रुकेगी तब तक की IDF गाजा पर फटह हासिल नहीं कर लेती फ्र्मों के थाता हमें प्रोटो प्रूजाद क्तरी है झाध प्रूस आंड घंड है यव corazón में क्तיןजाफने प्रूसक क्ड़। प्रूस प्रूस थाम प्रूस में कि फל्स्त्म धेंगी तarta लग्यान प्रूस मत्राइब का प्रूसा स्राइब כשעולמם נשתנה לעד, אנחנו שולחים תפילה כאן בשלום פצוען. צהל בודק בדיקה יסודית של האסון, אנחנו חייבים להבטיק את הלקחים ולעשות את הכל למען שלום לוחמנו. אנחנו בעיצומה של מלחמה שאין צודקת ממנה. במלחמה הזאת יש הישגים גדולים, כולל היום בהשלמת הכיתוב של חן יונס, אבל יש גם מחירים כבדים מאוד. אנחנו מרכינים ראש לזכר נופלנו, ואם זאת איננו לרגע מפסיקים לחתור ליעד שאין לו תחליף. השגת הניצחון המוחלט. יחד נילכם ובעזרת השם, יחד ננצע. आपको बता दे, कि गाजा में हमास की शैनने साखाल, कासिम ब्रिगेड और अलकुट्स ब्रिगेड लगातार इसराइली टैंक को और पैदल सेना को निशाना बना रहे हैं. इनमें वे अधिकतर हमली खात लगाकर और छिपकर कर रहे हैं. झाल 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 झाल